जय हिंद, गुड मॉर्निंग टू ऑल। जितने भी साथी हमारे साथ जुड़े हैं आप सभी का वेलकम है Vijaypath Education में। HRTC Conductor की थर्ड क्लास हमारी रहेगी ट्रैफिक और रोड सिग्नल या साइन की। ये, अ, लास्ट पार्ट हमारा रहेगा ट्रैफिक एंड रोड साइन का, जिसमें हम पूरे के पूरे 40 प्लस क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करेंगे कि कौन सा सिंबल किस पर्पस के लिए यूज़ किया जाता है। सो, इससे पहले हमने दो क्लासेस आपके लिए प्रोवाइड कर दी गई हैं, यूट्यूब के ऊपर आप उनको देख सकते हैं, अभी वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हैं। और इसके बाद आने वाले जो हमारे नेक्स्ट सेशन रहेंगे HRTC Conductor के, वो हमारे पेड क्लासेस में आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए आप प्ले स्टोर से गो-, अ, Vijaypath Government Exam Preparation आप डाउनलोड कीजिए, या फिर W W dot Vijaypath education dot com website के ऊपर आप विजिट कीजिए, वहाँ से आप HRTC Conductor का नया बैच ज्वाइन कर सकते हैं। क्योंकि, अ, टाइम आपके पास काफ़ी कम है, क्लासेस आपकी ज़्यादा है, सिलेबस ज़्यादा है। 10 दिसंबर को आपका ये एग्ज़ाम होने वाला है, तो जल्दी से आप प्ले स्टोर से Vijaypath Government Exam Preparation को डाउनलोड कर लीजिए। तो 81 क्वेश्चन हमारे पास रहेगा। अ, यहाँ पे एक टी का सिंबल जो है वो दिया गया है, इसका मतलब है कि यहाँ पे जो है वो चौराहा है, लेकिन किस आकृति का है, टी की आकृति का यहाँ पे चौराहा है। अब देखिए 82 क्वेश्चन में यहाँ पे एक ट्रैफिक इंस्पेक्टर जो है वो खड़ा है और उसने अपना एक हाथ जो है वो, अ, जो है वो उठाया है, मतलब, अ, लेफ्ट या राइट की डायरेक्शन में जो है वो उसने उठाया है। अ, तो यहाँ पे उसका मतलब क्या है, पीछे से वाहन को रोकने का अनुरोध है। जब भी कोई हाथ से इशारा दिया जाता है मतलब कि वाहन को रोकने के लिए रिक्वेस्ट जो है वो उनके द्वारा। 83 है नंबर, इसमें हमें बताया गया है कि एक इंस्पेक्टर के द्वारा जो है वो अपना एक हाथ जो है वो बिल्कुल ऊपर स्ट्रेट की डायरेक्शन में है और एक जो है वो लेफ्ट या फिर राइट की डायरेक्शन में है। तो जो लेफ्ट या राइट की डायरेक्शन में होगा वो वाहन को पीछे की तरफ से रोकने के लिए इशारा होता है, और जो ऊपर की तरफ अपना हाथ किया है वो है सामने से, अ, वाहन को रोकने का, अ, रिक्वेस्ट जो है वो की जाती है। दे-, जे-, जैसे कि 84 में आप देखिए यहाँ पे ऊपर की तरफ एरो है, इसका मतलब है सामने की तरफ से जो है वो रोकने, वाहन को रोकने के लिए रिक्वेस्ट जो है वो, अ, इन इंस्पेक्टर के द्वारा जो है वो की गई है। नेक्स्ट 85 को आप देखिए, 85 में जो है वो एक बैलगाड़ी का चित्र बनाया गया है। उसके बाद एक आदमी जो है वो हाथ गाड़ी को जो है वो लेकर जा रहा है। इसका मतलब इस रास्ते से आप बैलगाड़ी और हाथ गाड़ी जो है वो नहीं लेके जा सकते। बीच में एक क्रॉस का सिंबल है, इसका मतलब यहाँ से वो चीज़ बिल्कुल रिस्ट्रिक्टेड है, बिल्कुल निषेध है, वहाँ से आप इस चीज़ को नहीं ले जा सकते। नेक्स्ट साइकिल का चित्र है और बीच में क्रॉस का सिंबल है, मतलब आप यहाँ से साइकिल को नहीं ले जा सकते। नेक्स्ट 87 का है, इसमें हमें ये बताया गया कि एक ट्रक का चित्र है जिसके नीचे लिखा है 10 मीटर, यानी कि वाहन की जो मैक्सिमम लंबाई होगी वो कितनी होगी, 10 मीटर की होगी। इससे लंबा वाहन वहाँ से ट्रैवल नहीं कर सकता। नेक्स्ट 88 में आप देखिए, यहाँ पे बस का चित्र है और अंदर से जो है वो ब्लू कलर का है पूरा। ब्लू कलर का मतलब होता है कंपलसरी, और बस का चित्र यानी कि यहाँ पे क्या है, बस स्टॉप है, बस को रोकना ज़रूरी है, यहाँ पे ये बस स्टॉप है। नेक्स्ट देखिए नंबर 89, ये अंतिम पार्ट हमारा रहेगा सिंबल से रिलेटेड। इससे पहले दो क्लासेस हमारी ऑलरेडी एप्लीकेशन और यूट्यूब के ऊपर अपलोडेड हैं, उनको आप देख सकते हैं। नेक्स्ट साइकिल का चित्र है, मतलब कि ये साइकिल का ट्रैक है। नंबर 80 फाइव टी लिखा है, यानी कि 5 टन का जो लोड है वो यहाँ से आ, गुजारा जो है वो इस, इस रोड से जो है वो फाइव टन का लोड जो है वो गुजारा जा सकता है। नेक्स्ट देखिए टांगे का चित्र है, मतलब कि आप यहाँ से टांगा नहीं ले जा सकते। नेक्स्ट नंबर 92 है, इसमें ज़्यादातर बच्चे जो हैं वो गलती करते हैं क्योंकि ये आपके स्पीड ब्रेकर का जो है वो चित्र दिया गया है। जब भी आपके पास कुछ इस तरीके का चित्र होगा, ये स्पीड ब्रेकर का है, लेकिन अगर चित्र कुछ इस तरीके का है, मतलब कि ऊबड़ खाबड़ है, इसका मतलब वहाँ पे रास्ता खराब है। लेकिन जब एक ही दिया है, एक ही दिया होगा ऊपर की तरफ, इसका मतलब ये क्या है, स्पीड ब्रेकर है। नेक्स्ट 93 को आप देखिए, इसमें एक रेलवे का जो है वो दिया गया है। आई थिंक हमने पहले भी ये डिस्कस कर लिया, रेलवे का एक फाटक है ये। उसके बाद नंबर 94 है, इसमें मुंबई की तरफ एरो दिया गया है। जब भी कुछ ऐसा चित्र होगा, मतलब कि मुंबई जो है वो इस दिशा में आएगा। जब भी हम रास्ता जाते हैं, जैसे कि Palampur से आपको धर्मशाला जाना है, दो रास्ते होते हैं, जैसे कि ये मेन रास्ता आ गया आपका, यहाँ पे आपके दो एरो लग जाएंगे, एक इस तरफ एक इस तरफ। अगर जब आप Palampur की तरफ जा रहे हैं तो आप इस तरफ जाएंगे, बैजनाथ की तरफ जा रहे हैं तो इस तरफ जाएंगे। तो आपको ये एरो जो है वो क्या बताते हैं, रास्ते की डायरेक्शन को शो करते हैं। नंबर 95 को आप देखिए, 95 जो है उसमें सिर्फ एरो नहीं दिया गया, उसमें सिर्फ आपके पास एक नाम लिखा गया है, उसमें लिखा है पुणे। इसका मतलब होता है कि ये स्थान जो है वो किसको दर्शाता है, उस जगह को दर्शाता है। जैसे कि हम पुणे में पहुंच गए तो इस तरीके का सिंबल वहां पे लगा होगा। नंबर 96 को आप देखिए, इसमें जो है 96 में इसमें मुंबई, पुणे और नासिक तीन चीज़ें बताई हैं और डायरेक्शन तीनों की अलग दी है। जैसे कि मैंने अभी 94 क्वेश्चन में आपसे डिस्कस किया Palampur बैजनाथ का एग्जाम्पल, बिल्कुल वैसा ही आपके पास ये एग्जाम्पल रहेगा। उसके बाद नंबर 97 है हमारे पास, तो इसमें जो है वो हमारे पास आ, नाम लिखे गए हैं और उसके बाद उसका डिस्टेंस लिखा गया है। जैसे कि सांगली के ऊपर 20 लिखा गया है और सतारा के ऊपर जो है वो 10 लिखा गया है। तो <clears throat> ये जो है उनका एक डिस्टेंस की फॉर्म में आपका ये हो सकता है। उसके बाद नंबर 98 भी कुछ इसी तरीके का है, लेकिन उसमें एरो बताए गए हैं, उनके डिस्टेंस भी दिया गया है। जैसे पुणे का एरो जो है वो ऊपर की तरफ लगाया गया है, सॉरी ऊपर की तरफ है इसमें पुणे में एरो, और उसका डिस्टेंस जो है वो कितना दिया गया है, 60 दिया गया है। उसके बाद 99 को अगर हम देखें, चम्मच और चम्मच के चित्र दिए गए, चम्मच और कांटे के, इसका मतलब यहाँ पे कोई खाने की जगह है। और जो अंतिम है हमारे पास इसमें ये हंड्रेड नंबर पे इसमें जो है वो एक रेड कलर का जो है एक चित्र दिया गया है, उसमें एक नंबर लिखे हैं पचास साठ सत्तर अस्सी नब्बे सौ तक। इसका मतलब है ये बाढ़ गेज है, बाढ़ को दर्शाने का चित्र जो है वो ये बनाया गया। जैसे कि रास्तों में जब पानी का लेवल जो है वो बढ़ जाता है तो उसके लिए जो है ये यहाँ पे दर्शाया जाता है। हिमाचल में तो इसका ज़्यादा यूज़ नहीं होता, लेकिन जहाँ पे पानी ज़्यादा रहता है, बारिश ज़्यादा होती है, वहाँ पे जो है इसका यूज़ जो है वो किया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट और रहेंगे सिंबल, उनको भी हम डिस्कस कर लेंगे। ये ग्रीन कलर आपने देखा होगा, बिल्कुल इजी है, ट्रैफिक सिग्नल है। ग्रीन कलर जो है वो आगे बढ़ने के लिए होता है, रेड कलर बिल्कुल रुकने के लिए, और येलो कलर जो है वो आपको तैयारी करने के लिए होता है। जब भी रेड कलर का कुछ ऐसा चित्र आए, ये चेतावनी को बताता है। ब्लू कलर अगर ऐसा करके आए जिसके अंदर कुछ भी लिखा जा सकता है, ये चीज़ आपको जानकारी बताती है। जब रेड कलर में आएगा बिल्कुल 103 नंबर की तरह, तो ये इसके अंदर कुछ भी लिखा हो सकता है, ये चेतावनी को दर्शाता है। 104 नंबर जो है वो आपको इसके अंदर कुछ भी लिखा जा सकता है। हो सकता है बच्चा जो है वो यहाँ पे दौड़ रहा है तो उसका मतलब आगे स्कूल है, मतलब ये चित्र नीला और सफ़ेद जो है वो आपको क्या बताएगा, जानकारी देगा। उसके बाद 105 नंबर पे है, जब भी चित्र कुछ इस तरीके का आएगा तो रेड कलर और बीच में क्रॉस, इसके अंदर कुछ भी हो सकता है, कुछ भी इसके अंदर बैलगाड़ी का चित्र हो सकता है, गाड़ी का चित्र हो सकता है, स्कूटर का चित्र हो सकता है, मतलब यहाँ पे वो काम आपको नहीं करना है, बिल्कुल निषेध है वो चीज़ करना, ठीक है। और नेक्स्ट नंबर 106, करने के लिए मजबूरी। जब सर्कुलर में ब्लू कलर अगर दिया होता है मतलब करने के लिए आपको क्या है, मजबूरी है, वो चीज़ कंपलसरी जो है वो आपको करनी है, ठीक है। नेक्स्ट नंबर 107 के ऊपर हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पे आप देखिए सड़क बनी है, बीच में वाइट पट्टी है और येलो लाइन जो है वो एक डली है। 108 में जब आप देखेंगे तो येलो लाइन कितनी है, दो लाइनें हैं। 107 का मतलब है यहाँ पे पार्किंग जो है वो मना है, ठीक है। और जब दो लाइनें अगर होंगी तो पार्किंग के लिए, इस पार्किंग के लिए सिर्फ एक लाइन मना है। दूसरी जब येलो लाइन लगा दी मतलब आप वहाँ पे रुक भी नहीं सकते। पार्किंग का मतलब है गाड़ी को खड़ी करना, ठीक है, बिल्कुल खड़ी कर दिया आपने। और रुकना मतलब कि जैसे अगर आपको कोई एक सवारी उतारनी तो आप यहाँ पे नहीं रोक सकते, वो 108 नंबर जो है वो आपको दर्शाता है, ठीक है जी। तो आई होप आपको यहाँ तक जितने भी क्वेश्चन हमने सिंबल से रिलेटेड डिस्कस किए वो आपके सारे के सारे क्लियर हैं। क्लास थ्री हमारी ये रहेगी, वन और टू पार्ट जो है वो आपको ऑलरेडी एप्लीकेशन और हमारी यूट्यूब चैनल के ऊपर जो है वो ऑलरेडी आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट सेशन जो है उसमें हम HRTC की मॉक क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करेंगे, जिसमें पूरे सौ क्वेश्चन का एक सेट जो है वो हम डेली लगाएंगे, तो उनको भी आप देखना ना भूलें ताकि आपकी तैयारी में कोई भी कमी न रह जाए। तो जल्दी ही नेक्स्ट क्लास के साथ मैं आपसे मिलूंगा, तब तक के आप अपने नोट्स बनाते रहें, तैयारी और बेहतरीन करिए। जय हिंद, जय भारत।